नमस्कार प्रिय दर्शकों, आप सभी का astrologer doctor R P Sharma channel पर हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कर्क राशि के 2024 के वार्षिक फलादेश यानी एनुअल प्रिडिक्शन के बारे में। इस संबंध में मैं यह बताना चाहूंगा कि यह फलादेश बहुत ही सामान्य है। यदि आप अपना भविष्य और बेहतर जानना चाहते हैं तो आप व्यक्तिगत परामर्श के लिए हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं और साथ ही नीचे दिए गए फोन पर कंसल्टेशन बुक करा सकते हैं। जहां तक इस वर्ष यानी सन 2024 में ग्रह स्थिति का प्रश्न है, शनि पूरे वर्ष कुंभ राशि में ही रहेंगे। हालांकि वह कुंभ राशि में 30 जून 2024 को वक्री होंगे और 15 नवंबर 2024 को मार्गी होंगे। बृहस्पति 1 मई 2024 को राशि परिवर्तन करके मेष राशि से वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे तथा बृहस्पति वृषभ राशि में 9 अक्टूबर 2024 को वक्री हो जाएंगे और वर्ष पर्यंत वक्री अवस्था में ही रहेंगे। राहु व केतु क्रमशः मीन व कन्या राशि में ही रहेंगे। इस वर्ष राहु की पंचम दृष्टि कर्क राशि पर पड़ने के कारण कर्क राशि के जातक बहुत सूझबूझ कर प्लानिंग करें तो अच्छा है। अप्रैल तक का समय धन संग्रहण यानी एक्युमुलेशन ऑफ वेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। वाणी मधुर रहेगी, परिवार में संबंध अच्छे बने रहेंगे। अप्रैल तक जीवन साथी से कुछ वाद विवाद हो सकता है और वैचारिक मतभेद रह सकता है। मई के बाद वर्ष पर्यंत छोटे भाई बहनों से और जीवन साथी से संबंध अच्छा बना रहेगा। अप्रैल तक का समय शत्रु दमन के लिए अच्छा है। कम्युनिकेशन चाहे वह रिटर्न हो या ओरल हो, बहुत ही इफेक्टिव रहेगा। अपनी बात आप स्पष्ट रूप से कहने में सफल होंगे। मई के बाद वर्ष पर्यंत पंचम भाव पर बृहस्पति की दृष्टि होने के कारण संतान से मन प्रसन्न रहेगा। मई के बाद वर्ष पर्यंत शिक्षा की दृष्टि से भी समय बहुत अच्छा है। हायर एजुकेशन और रिसर्च में भी सफलता मिलेगी। हालांकि इस वर्ष शनि अष्टम भाव में होने के कारण शनि की ढैया वर्ष पर्यंत चलती रहेगी और जिसके कारण मानसिक परेशानियां रह सकती हैं और कभी-कभी मन खिन्न हो सकता है। कारोबार संबंधी मामलों में भी कुछ रुकावटें आ सकती हैं, विशेषकर 15 मार्च के बाद जब मंगल शनि के साथ कुंभ राशि में ही होंगे। उस समय कार्यस्थल पर कुछ टकराव हो सकता है, यानी कि मैन पावर है, मशीनरी या मटेरियल, इनमें किसी भी प्रकार की परेशानियों के प्रति आप सचेत रहें। मोटे तौर पर अप्रैल तक स्पेकुलेटिव बिजनेस से बचें तो बेहतर होगा।
जुलाई अगस्त में पंचम भाव पर शनि, राहु और मंगल की दृष्टि होने के कारण स्पेकुलेटिव बिजनेस भूलकर भी ना करें, क्योंकि तीनों पाप ग्रहों की दृष्टि पंचम भाव पर होगी। मई के बाद वर्ष पर्यंत बिजनेस पार्टनर्स के साथ भी संबंध बहुत अच्छा रहेगा। जुलाई अगस्त में प्रेम संबंधों से भी बचें। संतान की ओर से भी कुछ मानसिक परेशानी हो सकती है। बृहस्पति की पंचम दृष्टि द्वितीय भाव पर होने के कारण अप्रैल तक के समय में धन संग्रहण ठीक ठाक होगा। वाणी स्पष्ट और तार्किक होगी। परिवार में भी संबंध ठीक रहेंगे। बृहस्पति की सप्तम दृष्टि होने के कारण अप्रैल तक का समय संपत्ति और वाहन खरीदने के लिए अनुकूल है। मन प्रसन्न रहेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अप्रैल तक का समय अनुकूल है और उसके बाद वर्ष पर्यंत स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सचेत रहें। कुल मिलाकर यह वर्ष कर्क राशि के जातकों के लिए सामान्य ही है। मैं ईश्वर से कामना करता हूं कि आप सभी का यह वर्ष बहुत अच्छा बीते। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें और भविष्य में रोचक और ज्ञानवर्धक एस्ट्रोलॉजिकल वीडियोस को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।